चीन से खास लगाव रखने वाले मौलदीव के राष्ट्रपती महम्मद मौईजू भारत पहुँच चुके हैं वो चार दिन की यात्रा पर हैं कभी चीन की तारीफ करने वाले मौईजू ने भारत आने से पहले बयान दिया कि मौलदीव ऐसा कुछ भी नहीं करेगा जिसे भारत को नुकसान पहुँचे भारत हमारा साजिदार और मित्र है तेश में बिगड़े आर्थिक हालातों के बीच मौईजू का भारत दोरा मालदीव को राहत पहुँचा सकता है उसके नकारात्मक छवी को सुधारने के साथ मौलदीव में भारतिये परटकों की संख्या में बढ़ा सकता है कुछ समय पहले मौलदीव के नेताओं के भारत विरोधी बयानों की वज़ा से भारतिये परटक कितनी एहमियत रखता है चीन को लेकर मौईजुक और रुख क्या है ये से समझा जा सकता है कि राश्टुपति की कुर्सी संभानले के बाद उन्होंने सबसे पहले चीन की यात्रा की थी चीन हिंद महासागर में अपना दाइरा बढ़ा रहा है और भारत उसकी हर हरकत पर मौईजुक और राश्टुपति बनना इसका उधारण है मौईजुक की आर्थविवस्ता में एक तिहाई योगदान टूरिज्म सेक्टर का है इसकी आर्थविवस्ता वहां पहुंचने वाले परिटकों के कारण चलती है यही वज़ा है कि मौईजुक चाहता है कि चीन प माना जाता रहा है मौईजुक में कए इंफ्राइंस ट्रक्चर प्रोजेक्ट में चीन ने निवेश किया है जानकारी के मताबिक एक अग्याद चीनी फार्म ने फ्यूदु फनॉलु नाम का एक छोटे से मौईजुक के टापू को 50 साल के पठे पर 4 मिलियन डॉलर में खरी और बाद में 2016 में से चीन को पट्टे पर दे दिया गया अब्दुल यामीन अब्दुल गयूम 2013 में मौलदीप के राष्टपती चुने गए नोने चीन को अपने व्यापार बढ़ाने की अनुमती दे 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 2018 में जब मौलदीप में गयूम शाशन द्वारा कुछ राजनितिक हस्तियों को कैद किया गया था तब भारत ने हस्तक्षेप किया था और गयूम को अपात काल की घोशना करने से रुखने के लिए कहा था उस समय चीन ने भारत को मौलदीप की घरेलू राजनिति में हस्तक्षेप करने के खिलाफ चेताव में दी थी चीन ने राणितिक रूप से मौलदीप से सबसे कब विक्सित देश की श्रेणी में उपर उठा कर बहतर अर्थिविस्ता बनाने में मदद की मौलदीप के आसपास हिंद महासागर शित्र राष्टपती शे जिनपिंग का ध्यान के इंदित कर रहा है जिन्होंने वहां बेल्ट एंड रोड इनिशियेटिव की एक शाखा समुदरी रेशम मार्क परियोजना का उस्तार किया है इस परियोजना में मौलदीप की चुनिंदा परियोजना और सहित यूरेशिया और अफरीका में बनियादे ढाँचा परियोजनाओं के लिए एक श्रीलियन डॉलर देने का दावा किया गया पिछले साथ सालों में विशेश रूप से यार बी आर आई की गोशना के बाद चीन ने कई देशों खासकर छोटी आर्थ विवस्ताओं वाले मुल्क के इंफरास्ट्रॉक्चर के विकास के लिए अर्वो डॉलर का निवेश किया है जिसमें मौलदीप भी शामिल है पिछले साल मौलदीप पहुँचने वाले भारती परिटिकों के संख्या में करीब पचास जार की कमिया आई और 150 मिलियन डॉलर का नुकसान हुआ मौजु के ये बात समझा चुकी है कि देश के अर्थवस्ता को रफतार देनी है तो भारत का साथ जरूरी है उसकी अंदेखी नहीं कि जा सकती इतना ही नहीं मौलदीप चिकत्सिके सिवा इंफ्रेस्ट्रक्चर और फूड जैसे मामलों में भी काफी हद तक भारत पर निर्भर है यही वज़ा है कि संबंदों को मजबूत करने के लिए उनकी भारत यात्रा बेहद ही खास है वो 10 अक्टोबर तक भारत में रहेंगे